Welcome to SHUKLA STUDY POINT. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHUKLA STUDY POINT में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे Analytic Ability and Digital Awareness के बारे में। Analytic Ability and Digital Awareness को हिंदी में बोलते हैं विश्लेषण क्षमता एवं डिजिटल जागरूकता। cocurricular course है ये B A B S C B com B S C A G B S C home science के तृतीय वर्ष पंचम सेमेस्टर में ये पूछा जाता है और यहाँ से बहुत सारे प्रश्न आते हैं। तो सबसे पहली बात है कि जब आप Fifth Semester में होते हैं तो आपको रीजनिंग पढ़ना होता है। डिजिटल जो Analytic Ability है इसका मतलब होता है रीजनिंग, यानी कि आपको तर्क शक्ति के बारे में, रीजनिंग के बारे में जानना होता है। तो रीजनिंग में बहुत सारे सवाल आते हैं। तो इससे पहले दो चैप्टर मैंने ऑलरेडी चर्चा कर चुका हूँ मैं, आप लोगों ने उसको देखा होगा, अगर नहीं देखा तो मैं आपको समझा दूँ, ठीक है। जैसे चैप्टर नंबर वन आपका ये था जिसमें हमने चर्चा करा था, ठीक है, उसमें हमने चैप्टर नंबर वन के बारे में चर्चा करा था Analytic Ability का ये वीडियो। और चैप्टर नंबर टू में मैंने यहाँ पर जो दो लिखा था इस तरीके से चर्चा किया था। तो ये चैप्टर नंबर वन और टू थे। चैप्टर नंबर वन में हम लोगों ने देखा था अल्फ़ाबेटिकल सेक्शन के बारे में, alphabetest देखा था, अंग्रेजी वर्णमाला परीक्षण को, तमाम प्रकार के प्रश्नों को समझा था हमने, बोर्ड पर भी मैंने आपको समझाया था। सेकंड चैप्टर में हमने Analogy पढ़ा था, यानी सादृश्यता पढ़ा, तो उसको बारे, उसके बारे में मैंने आपको बता दिया। तमाम प्रकार के प्रश्नों पर चर्चा करी, लगभग बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने बताए। अब जो तीसरा चैप्टर आपका है वो है भैया कौन सा चैप्टर, अंक गणितीय तर्क शक्ति यानी Arithmetic Reasoning, यानी कुछ सवाल होंगे आपके, गणितीय सवाल होंगे, उन्हीं को आपको हल करना होगा। थोड़े कठिन सवाल होते हैं आप लोगों की दृष्टि से, चूँकि अगर आप लोग मैथ पढ़े होंगे इससे पहले कभी तो आपको समझ में आ जाएगा। अगर आपने नहीं पढ़ा होगा मैथ तो भी मैं ऐसा कोशिश करूंगा कि आपके समझ में आए। तो कुछ उदाहरणों के माध्यम से हम लोग बहुत ही आसान तरीके से इस प्रकार के प्रश्नों को आपको समझाने का काम करेंगे ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो और बड़े ही आसान तरीके से आप समझ पाएँ। इसके बाद में चैप्टर नंबर फोर, फोर की वीडियो आएगी, तो यहाँ पर आप देखेंगे चैप्टर नंबर फोर लिखा हुआ मिलेगा। इसी प्रकार से, अ, फाइव सिक्स, इसी प्रकार से आपको चैप्टर वाइज, अ, जो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस होंगे उनको मैं हल करके, चूँकि रीजनिंग में क्या होगा कि मॉडल पेपर के माध्यम से मैं आपको एक ही वीडियो में सब कुछ बताने में सक्षम इसलिए नहीं हो पाऊँगा, क्योंकि क्या होगा कि जब आप बहुत, अ, ज़्यादा किसी प्रश्न पर फोकस कर देंगे तो फिर वो एक प्रकार से चार ही पांच क्वेश्चंस हो पाएंगे पूरे के पूरे एक घंटे में, ठीक है। चूँकि मैथ होते हैं तो मैथ को समझाना पड़ता है, तो इसी दृष्टि से मैंने एक, अ, ये निकाला कि भाई आपको हर एक चैप्टर से बनने वाले इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ों को समझाएं और कौन से प्रश्न पूछते हैं, उस प्रश्न को कैसे हल किया जाता है, उसकी ट्रिक बताएं, उसकी विधि बताएं, ताकि आपको अगर वो, अ, क्वेश्चंस मिले तो आप आसानी से हल कर पाएँ। इसी प्रकार से हर एक चैप्टर से बनने वाले प्रश्नों को हम देते रहेंगे। तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। यही प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं Fifth Semester में cocurricular course में आपको देखें।
अब यहाँ पर मैंने हल भी रखा है, इसमें हल भी किया हुआ है, लेकिन आपको मैं समझाने के लिए यहाँ पर आया हूँ। देखेंगे, मैं इसको बोर्ड पर भी समझा सकता था आपको आकर के, चूँकि मैंने रीजनिंग पढ़ी है तीन चार साल, तो कोई दिक्कत की बात नहीं, रीजनिंग मुझे थोड़ी बहुत आती है तो उसमें दिक्कत नहीं होगी मुझे। चूँकि अगर आप लोग सोच रहे हो कि मैं BA को पढ़ा रहा हूँ तो रीजनिंग सर जी को बिल्कुल भी नहीं आती होगी, ऐसी बात नहीं है, रीजनिंग आती है और रीजनिंग को मैं बोर्ड पर भी आपको समझा सकता हूँ, लेकिन बोर्ड पर क्या होता है, क्वेश्चंस को लिखने में थोड़ा दिक्कत आपको महसूस, लिखेंगे क्वेश्चंस बोर्ड पर तो समय लगेगा। ऐसी स्थिति में मैंने सोचा कि आपको इस तरीके से आपके जो है स्क्रीन पर ही सारी चीज़ें आ जाएँ। तो आइए देखते हैं। उदाहरण नंबर वन, यानी पहला प्रश्न आपसे ऐसे पूछेगा एग्जाम में कि एक कॉलेज में पूरे शिक्षण स्टाफ का औसत वेतन कितना है, दो हज़ार प्रतिदिन है, और पुरुष शिक्षकों का औसत वेतन कितना है, पच्चीस सौ रुपये है, और महिला शिक्षकों का औसत वेतन जो है वो बारह सौ रुपये है। यदि पुरुष शिक्षकों की संख्या सोलह है तो कॉलेज में महिला शिक्षकों की संख्या ज्ञात करें। ऐसे कई प्रश्न आपसे पूछेंगे और बहुत ही आसान होते हैं ऐसे प्रश्न, बस आपको थोड़ा सा प्रश्नों को आसानी से पढ़ना होता है। अब देखें यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपको दिया गया है, ए ऑप्शन अट्ठारह, बी है बारह, सी है तो चौदह और डी है दस। ऐसे आपको एग्जाम में प्रश्न मिलेगा। तो बस आपको करना क्या है, इसको हल करना पड़ेगा। हल कैसे करना है, सबसे पहले आपसे क्या पूछा गया है, आपसे कॉलेज में महिला शिक्षकों की संख्या पूछी गई, यानी कि जो महिला शिक्षक है उनकी संख्या कितनी है। तो आप मान लो कि महिला शिक्षकों की संख्या कितनी है। अब देखिए यहाँ पर हल है, लेकिन मैं आपको ऐसे समझाने का प्रयास करता हूँ। क्वेश्चंस आपको दिखे ऐसे मैं आपको समझा दूँ एक एक मिनट में। देखें अब यहाँ पर पूछा क्या गया कि महिला कॉलेजों, तो महिला का शिक्षकों की संख्या मैंने मान ली कि भाई महिला कॉलेजों की मतलब महिला शिक्षकों की संख्या कितनी है, यक्स है, ठीक है। पुरुष शिक्षकों की संख्या कितनी है, पहले से दी गई है, सोलह शिक्षक हैं पुरुषों की, ठीक है। पुरुष शिक्षक कितने भैया, सोलह हैं, तो ये आपको पहले से पता है। अब आपको पता होगा कि भाई जो औसत होता है, औसत निकालने के लिए कई सारी विधियां होती हैं, जोड़ करना पड़ता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या होगा, सीधे सीधे अब जो प्रतिदिन पुरुष शिक्षकों का औसत है कितना है, पच्चीस सौ रुपये है, ठीक है। और इनका कितना है, अच्छा शिक्षण का पूरे यानी कि महिला और पुरुष दोनों का दो हज़ार है, लेकिन महिला का औसत वेतन अलग दिया हुआ है, पुरुष शिक्षक का औसत वेतन अलग दिया हुआ है। तो एक्स हमने किसको माना था भाई, देखिए सोलह तो पुरुष हो गए गुणे पच्चीस सौ, पच्चीस सौ रुपये किसको मिलता है, पुरुष का वेतन है, जोड़ देंगे किसको, एक्स को, ठीक है। एक्स कौन है, महिला शिक्षकों की एक प्रकार से जो संख्या है वो, और इसमें गुणा किसका कर देंगे, जो औसत वेतन उसको मिल रहा है कितना, दो हज़ार उसको औसत वेतन मिल रहा है, तो दो हज़ार यहाँ पर लिख दिया हमने। अब ये बराबर किसके होगा भैया, बराबर होगा ये चूँकि जो सोलह पुरुष हैं, ठीक है, सोलह पुरुष हैं और एक्स महिला है, इससे गुणे किसको करेंगे, चूँकि औसत वेतन सभी का मिलाकर कितना दिया हुआ है, दो हज़ार दिया हुआ है, दो हज़ार से आप इसको कर देंगे गुणा, ठीक है। ये आपका एक औसत में क्या होता है, औसत का सूत्र, इसलिए मैं आपको अभी मैं समझा रहा हूँ। औसत जब भी आपको मिले, औसत का सूत्र यही होता है कि जैसे औसत क्या होता है, औसत बराबर होता है दी गई संख्याएं, संख्याओं का योग बटे कुल संख्या। जैसे कि एक एक, दो, तीन, चार, आपको दिया गई चार संख्या या पांच संख्या, इनका औसत आपको निकालना है। तो आप कैसे निकालेंगे, इन संख्याओं को जोड़ देंगे सभी को, तो दो एक तीन, तीन और तीन छः, चार दस, पाँच पंद्रह, पंद्रह और कितनी संख्याएं हैं, एक दो तीन चार पाँच संख्याएं, तो पाँच से आप भाग दे देंगे, पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, तीन आपका औसत निकल आएगा, ठीक है। तो औसत का मतलब होता है बराबर बराबर भागों में बांटना, ठीक है। यानी यहाँ पर जो बातें बताई गई हैं कि पूरे शिक्षण स्टाफ का औसत वेतन कितना है, दो हज़ार रुपये, यानी कि हर एक जो है कॉलेज के जो शिक्षक हैं उनको कितना रुपया मिलता है, मतलब एक प्रति व्यक्ति को अगर देखेंगे तो कितना रुपया, दो हज़ार रुपये एक दिन में कॉलेज के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। अब पुरुषों में अगर बात करें तो पच्चीस सौ रुपये पुरुष लोग पाते हैं, महिला लोग बारह सौ रुपये पाती हैं, ठीक है, लेकिन एक दिन का। लेकिन जो पुरुष शिक्षक है उनकी संख्या सोलह है, लेकिन महिला संख्या शिक्षकों की संख्या पूछी गई है। अब आइए इसको हम समझने का प्रयास करते हैं। तो आपसे क्वेश्चंस में कहा गया कि महिला कॉलेज में मतलब कि जो है कॉलेज में महिला शिक्षकों की संख्या कितनी है, तो मैंने मान लिया कि भाई यक्स है, ठीक है। आप समझें इसको, पुरुष शिक्षकों की संख्या आपको दी गई है कि भाई सोलह शिक्षक हैं। अब ये प्रश्न के अनुसार आप देखेंगे, चूंकि जो औसत होता है वो जोड़ करके जोड़ा जाता है। सबसे पहली बात, सोलह पुरुष थे, सोलह पुरुष, उनका औसत वेतन कितना है, पच्चीस सौ रुपये। तो ऐसे प्रश्न पूछेगा तो ऐसे करेंगे, सोलह क्या है, पुरुषों की संख्या है, पच्चीस सौ उसका औसत वेतन है, गुणा हो गया, प्लस दोनों को जोड़ेंगे, चूंकि महिला का और पुरुष का दोनों का जोड़ेंगे ना औसत तभी निकाल पाएंगे। ये एक्स कौन है, एक्स है महिला शिक्षकों की संख्या, तो और महिला शिक्षक कितना वेतन पा रही है एक दिन में, बारह सौ रुपया पा रही है, तो इससे गुणा कर देंगे। बराबर में क्या होगा आपका, चूंकि बराबर में आपका पूरा, चूंकि आपको दिया गया है कि संपूर्ण जो पूरे शिक्षक है उनका स्टाफ का पूरा का पूरा औसत वेतन दो हज़ार रुपये है, तो हमने देखा, अब हमको पूरा का पूरा देखना पड़ेगा, जैसे पूरा कितना है, दोनों को अगर जोड़ेंगे तभी ना पूरा का निकलेगा, और पूरा का एग्जाम मतलब आपके क्वेश्चंस में दिया है, इसीलिए हमको यहाँ पर सोलह, चूँकि पुरुष शिक्षक कितने हैं, सोलह हैं, और महिला शिक्षक कितनी है, एक्स है, अभी हमको पता नहीं, वही हमको निकालना है, तो एक्स, ठीक है, और गुणे दोनों का ब्रैकेट मार के गुणे कर देंगे, चूँकि ये दो हज़ार का गुणा सोलह में भी होगा, दो हज़ार का गुणा एक्स में भी होगा, तो ऐसे हमने कर लिया, तो ये आपका बन गया। तो ऐसे कभी भी पूछेगा तो ऐसे ही आपको हल करना होगा, ठीक है। चूँकि औसत जो वेतन होता है वो कहीं ना कहीं पे आपका प्लस में होता है कि दोनों का औसत निकल गया, चूँकि इसका भी औसत, इसका औसत, यानी ये पुरुष है ये महिला है, इन दोनों का औसत ऑलरेडी दिया गया है कि दो हज़ार रुपये एक दिन में एक महिला या पुरुष को दिया जाता है, मतलब हर एक महिला पुरुष को औसत वेतन मतलब बराबर अगर देखेंगे तो इतना ही पड़ेगा। अब देखिए इसको हल कर ले, सोलह सौ में अगर पच्चीस सौ का गुणा करेंगे तो आपका कितना आएगा, चालीस हज़ार आएगा। गुणा करके देखें आप, आ जाएगा, ठीक है। एक्स में बारह सौ का गुणा करेंगे तो बारह सौ एक्स आपका हो गया, ठीक है। ये इसलिए मैंने पहले से करके रखा था कि आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। इसके अलावा अगर आप आगे देखेंगे तो ये जो आपका सोलह सौ और एक्स है, इसमें दो हज़ार का एक बार सोलह का गुणा होगा, एक बार एक्स का गुणा होगा। तो जब दो हज़ार में हम गुणा करेंगे सोलह का तो हमने सोलह दूना बत्तीस सौ, मतलब बत्तीस हज़ार, एक्स में गुणा करा तो दो हज़ार एक्स, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखें बारह सौ मतलब एक्स और दो हज़ार एक्स, इसको एक तरफ कर लेंगे तो इसको हमने इधर कर लिया। तो जब दो हज़ार में से बारह सौ एक्स यहाँ पर आएगा, चूँकि ये प्लस में है, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा आपका बारह सौ एक्स, ठीक है। किस में हो जाएगा भैया, माइनस में हो जाएगा। तो दो हज़ार में से आपका जब बारह सौ घट जाएगा तो कितना होगा, आठ सौ एक्स बचेगा। अब यहाँ पर देखेंगे ये बत्तीस सौ उठ करके इधर आ जाएगा, और जब इधर आएगा तो चार चालीस हज़ार में से अगर बत्तीस हज़ार घटा दोगे तो कितना बचेगा, आठ हज़ार बचेगा। तो आठ हज़ार यहाँ पर हमने लिख दिया, ठीक है। तो आठ सौ एक्स बराबर आठ हज़ार आपका हुआ कि नहीं हुआ, बिल्कुल हुआ। तो अगर एक्स को आप इधर लेकर के जाएंगे तो आठ हज़ार बटे आठ सौ होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा, ठीक है। तो दो जीरो दो जीरो कट जाएगा, आठ से आठ कट जाएगा, कितना बचेगा आपका, दस बचेगा। यानी कि एक्स का मान कितना निकला आपका, दस निकला। एक्स का मान दस निकला, यानी एक्स हमने माना किसको था, हमने माना था कि कॉलेज में महिला शिक्षकों की संख्या कितनी है, यक्स है, ठीक है। तो यानी कि यक्स के स्थान पर हमने दस रख दिया, तो ये हो गया आपका दस। लेकिन अगर यहीं पर आपसे और भी प्रश्न पूछ सकता है तो उसके लिए भी आप तैयार हो जाएं, क्योंकि दस आपका यक्स का मान निकला। तो अगर यहीं पर आपसे और भी कुछ पूछ लेता तो आप आसानी से बता पाते। यक्स आपसे यही पूछा गया था, वही निकाल लेंगे तो आपका सारा हो ही गया। तो यक्स का मान यानी महिला शिक्षकों की संख्या कितनी है, दस महिला शिक्षक हैं, ठीक है। ऑप्शन आपको दिया गया है डी ऑप्शन, आप लगा देंगे डी ऑप्शन, ठीक है। तो दस महिला शिक्षक हैं और सोलह पुरुष शिक्षक हैं, समझ रहे हैं। तो इस प्रकार से आपका ये प्रश्न हल हो गया। आगे देखेंगे अगला प्रश्न। तो ऐसे प्रश्न आपसे पूछेंगे तो आप आसानी से कर पाएंगे अगर आप पहले से समझे रहेंगे, ठीक है। समझ में आ गया होगा प्रश्न। अगर आप कहें तो एक बार फिर से मैं समझाऊं, चलें अभी आगे और भी आपको ऐसे प्रश्न मिलेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। दूसरा क्वेश्चन आप देखेंगे, दूसरा प्रश्न है कि चार व्यक्तियों की औसत आयु, सॉरी चार व्यक्तियों की आयु का योग, चार व्यक्ति हैं कोई और उनकी जो है आयु का योग जो है कितना है, छियासी है, छियासी वर्ष है। और आज से चार वर्ष पहले उनकी औसत आयु क्या थी, ठीक है, ये पूछा गया आपसे। तो देखिए ऑप्शन आपको दिया गया, अब हल कैसे इसको करेंगे, देखिए हल करेंगे, उत्तर तो आपका डी होगा, ये बिल्कुल क्लियर है यहाँ पर, ठीक है, सत्तर दशमलव पाँच पहले से। लेकिन अब इसको हल कैसे करना ये देखें। दिया है कि चार व्यक्तियों की औसत आयु का योग कितना है, छियासी साल है। प्रश्न के में आपको ऑलरेडी दिया गया है कि छियासी साल कितना है, चार व्यक्तियों का जो आयु का योग है, यानी कि चार व्यक्ति कोई है ए बी सी डी, उन सभी के अगर एज को जोड़ लें तो छियासी साल आता है। लेकिन चार साल बाद अगर देखेंगे तो उन सभी के औसत आयु कितनी होगी। औसत आयु का मतलब होता है जोड़ करके उसको निकालना।
चूंकि ये चूंकि का चिन्ह है, चूंकि चार वर्ष पहले आयु का योग कितना होगा, चार वर्ष पहले, चूंकि चार अगर वर्ष पहले की अगर बात करेंगे तो चार घटा देंगे, ठीक है। तो छियासी में से चार हमने घटा दिया, चार वर्ष पहले की बात कर रहा है यानी कि चार हमने घटा दिया। आप देख रहे हैं कि चार वर्ष पहले क्या चीज़ें होंगी, औसत आयु कैसे निकलेगी, ठीक है। तो चार वर्ष पहले उनकी औसत आयु निकालने के लिए छियासी साल चूंकि अब है तो चार व्यक्तियों की, अब छियासी में से मैंने चार घटाया और चार गुणा इसलिए करेंगे यहाँ पर चूँकि चार लोग हैं, ठीक है, चार लोगों की औसत आयु की बात हो रही है। तो ये हो गया आपका बराबर क्या होगा, छियासी में से आप चार चौको कितना हो जाएगा सोलह, छियासी में से सोलह घटे कितना होगा सत्तर आपका बचेगा, ठीक है। तो ये सत्तर आपका निकला चार वर्ष पहले आयु का योग, ठीक है। चूँकि तभी हम निकाल पाएंगे ना चार साल पहले की औसत आयु का योग, जब हमको चार साल पहले के चारों लोगों का आयु का योग पता होगा कि भाई चार साल पहले जो है इनकी आयु का एक प्रकार से कितना था। तो चार साल पहले और चार लोग हैं तो चार चौको सोलह, चार वर्ष इनमें घटेगा। मान लेते हैं एक मिनट के लिए मैं आपको और समझाऊं, जैसे ए थे, बी था, सी था और डी था। चार साल पहले इनकी मतलब कि वर्तमान आयु कितनी, ये चार व्यक्ति हैं, इनकी आयु का योग कितना दिया था, छियासी दिया था। तो छियासी का अगर चार से आप भाग करेंगे तो औसत आयु इनका वर्तमान का निकल आएगा, ठीक है। तो चार एकम चार, चार दूना आठ और चार चौको सोलह, यानी चौबीस साल का ए, चौबीस साल का बी, ठीक है, चौबीस साल का सी और चौबीस साल का आपका डी होगा। ये औसत आयु के हिसाब से मैंने निकाला। औसत का मतलब होता है equal distribution is called average, ठीक है, यानी बराबर बराबर अगर आप देखेंगे तो बराबर बराबर आपका निकलेगा। लेकिन यहाँ पर औसत आयु नहीं दी गई थी, समझ रहे हैं ना। तो ए, बी, सी और डी इसका सभी का योग, अब कोई इसमें से 21 साल का होगा, कोई 25 साल का होगा, कोई 24 साल का होगा और कोई 28 साल का होगा। ऐसे ऐसे आप कुल मिलाकर के अगर जोड़ेंगे सबको तो छब आपका छियासी आ जाए, ठीक है। तो अब ये था आपका ए बी सी डी का आपका क्या आयु का योग। लेकिन औसत आयु हमको निकालनी, औसत आयु का योग निकालना और चार साल पहले का निकालना है। तो चूंकि अभी छियासी दिया हुआ है, ठीक है, अब चार लोग हैं तो चार साल इसमें भी कम होगा, चार साल इसमें भी, चार साल इसमें भी, चार साल इसमें भी कम होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा, चार चार साल कम। तो यहाँ पर चार चार साल चार बार कम होगा तो चार चौको सोलह हो गया, तो डायरेक्ट इसमें से सोलह कम होगा कि नहीं होगा? वैसे आप देखो तो जीरो हो जाएगा, यहाँ पर आठ में सात गए, मतलब कि आठ में से कितना जाएगा, एक गया सात बचा सत्तर हो गया। अब ये सत्तर आपका निकल आया क्या, चार साल पहले के आयु चारों लोगों के योग, ठीक है, योग माने होता है जोड़। तो अब चार साल पहले अगर ये सत्तर साल के अगर इनकी आयु को जोड़ा जाए तो होता है, तो उनकी औसत आयु कैसे निकालेंगे? औसत आयु चूंकि अगर आयु का योग आपको दिया गया है और मैंने आपको बताया था कुल संख्याओं का योग बटे कुल संख्या औसत का सूत्र होता है। तो कुल संख्याओं का योग ऑलरेडी आपको दिया गया सत्तर, और कुल संख्या कितनी है, चार लोग हैं, चार से आप भाग दे दो, चार एकम चार, ठीक है, चार दूना मतलब कि एक मिनट ऐसे देखें, चार एक अन्नम चार, ठीक है, और चार एकम चार यहाँ पर भी हो जाए एक होगा, और उसके बाद में यहाँ पर तीन चला जाएगा, समझ रहे हैं, जाएगा कि नहीं। चार से अगर भाग दोगे सत्तर में तो चार एक अन्नम चार, तीन इधर हुआ यहाँ हुआ तीस, चार दूनी आठ, चार दो बारह, चार चौक सोलह, चार चार पंचे बीस, ठीक है, चार से चौबीस, चार सत्ते अट्ठाईस, चार सत्ते अट्ठाईस सत्रह हो जाएगा, तो अट्ठाईस फिर दो आपका बच रहा है, फिर जीरो हो जाएगा, तो चार सत्ते अट्ठाईस सत्रह दशमलव करके पाँच आएगा, ठीक है, चार पंचे बीस तो सत्रह दशमलव पाँच, तो ऐसे ये उत्तर आपका आ गया। अब इसको आपको समझ में बहुत ही आसान है। जैसे चार साल पहले ए बी सी डी कोई चार व्यक्ति थे, उनकी आयु को अगर हम जोड़ें, चारों लोगों के एज को जोड़ें तो उनको मिला करके छियासी साल होता था। लेकिन पूछा गया चार साल पहले की औसत आयु क्या होगी। औसत आयु निकालने के लिए सबसे पहले हमको चार साल पहले इनकी आयु का योग ध्यान देना होगा, क्योंकि जब हम आयु का योग ध्यान लेंगे, जान जाएंगे, बस चार से हम भाग दे देंगे, तुरंत निकल आएगा। तो हमने क्या किया कि छियासी में से हमने क्या किया, चार चौको सोलह, चूँकि चार लोगों की औसत, चार लोगों की आयु निकालनी थी चार साल पहले की, तो चार चौको सोलह, ठीक है, सत्तर साल निकला उन लोगों की, चार साल पहले सत्तर साल के वो लोग थे, मतलब चारों लोगों की आयु। तो चार वर्ष पहले औसत आयु अगर देखेंगे तो औसत आयु का सूत्र, मतलब औसत आयु मतलब औसत का सूत्र यही होता है, क्या होता है, मैं इसीलिए आपको बार बार समझाने का प्रयास कर रहा हूँ ताकि अगर ए, एक भी लोगों को समझ में नहीं आया तो आप कहेंगे कि जो है सर जी हमारे हमारे समझ में नहीं आया, बाद में आप बताओगे। तो इसीलिए मैं दो तीन बार इसलिए समझा रहा हूँ ताकि कोई दिक्कत ना हो। सत्तर साल ये निकला है कुल संख्याओं का योग। अब कुल संख्याएं कितनी थी, कुल व्यक्ति कितने, चार थे, चार से भाग दे दो यार, वैसे निकल आया सत्रह दशमलव पाँच, यानी कि चार साल पहले उनकी औसत आयु जो थी वो सत्रह दशमलव चार मतलब कि साढ़े सत्रह वर्ष की थी। हर एक व्यक्ति साढ़े सत्रह साल का चार साल पहले औसत के हिसाब से देखें तो रहा होगा, ठीक है। अब जरूरी नहीं कि वो सत्रह साल मतलब पहले ए बी, अभी इसमें ए बी सी डी की अगर आयु पूछी जाती तो उसमें हम लोग और प्रश्न में कुछ दिया होता तो हम निकाल पाते, लेकिन औसत आयु पूछा गया तो औसत आयु इतनी होती है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न बहुत ही ज़बरदस्त आ चुका है। प्रश्न बड़ा है, इसको लेकर के आप परेशान नहीं होना है आपको, बहुत ही आसान तरीके समझेंगे। एक कोई अस्पताल है, उस अस्पताल में कुछ मरीज जो हैं डॉक्टर से अपनी बीमारी के बारे में परामर्श करने के लिए प्रतीक्षा कर रहे हैं। चालीस रोगियों को मधुमेह है, चालीस रोगों के क्या है भैया, मधुमेह है। तीस रोगियों को क्या है, उच्च रक्तचाप है। बाईस रोगियों को मधुमेह और उच्च रक्तचाप दोनों है, जबकि सत्रह रोगियों को ना तो मधुमेह है और ना ही उच्च रक्तचाप की समस्या है। अस्पताल में प्रतीक्षारत रोगियों की कुल कितनी संख्या है, यानी कितने रोगी हैं अस्पताल में कुल मिलाकर के। तो आपको इस इसको निकालने के लिए सीधा सीधा आपको बहुत सरल प्रश्न ये दिया हुआ है। सबसे पहले प्रश्न में आपका कह रहा है कि एक कोई अस्पताल है, उसमें क्या है, मधुमेह रोगी, मधुमेह मतलब शुगर वाले, ठीक है, शुगर रोगियों की संख्या कितनी है, चालीस लोग ऐसे हैं जो कि शुगर से पीड़ित हैं, मधुमेह से पीड़ित हैं, ठीक है, चालीस लोग हैं आपके मधुमेह से पीड़ित। और जो हाई जो हाई ब्लड प्रेशर वाले हैं वो तीस लोग हैं, यानी कि उच्च रक्तचाप वाले लोगों की संख्या तीस है। कुछ ऐसे लोग हैं बाईस रोगियों को मधुमेह भी है और क्या है, उच्च रक्तचाप भी दोनों है। तो मधुमेह और उच्च रक्तचाप दोनों के रोगियों की संख्या कितनी है, बाईस है। तो चालीस तीस बाईस हमने यहाँ पर लिख लिया। सबसे पहले जो हमको दिया गया है उसको हम लोग आसानी से समझेंगे। और उसके बाद में आपसे ये भी कह रहा है उसमें कि जबकि सत्रह रोगियों को ना तो मधुमेह है और ना ही उच्च रक्तचाप की समस्या है, यानी दोनों में से कोई रोग जिनको नहीं है वो सत्रह की संख्या में है। अब आपको यहाँ पर आप निकालना क्या है, निकालना है कि कुल कितने जो रोगी हैं जो कि प्रतीक्षा कर रहे हैं। तो कुल प्रतीक्षा रोगियों की संख्या को निकालने के लिए सबसे पहली बात आपको यहाँ पर देखिए चालीस कितनी संख्या है, चालीस ऐसे लोग हैं जिनको क्या है, मधुमेह है, ठीक है, कितने हैं, चालीस ऐसे जिनको शुगर है, तीस ऐसे रोगी हैं जिनको जो क्या है, उच्च रक्तचाप है। तो चालीस तीस ये दोनों रोगी तो हुए, ठीक है। अब ये दोनों रोगी हुए चूँकि, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी हैं इनमें से, यानी बाईस ऐसे लोग हैं जिनको शुगर भी है और जिनको मधु मतलब वो भी है, उच्च रक्तचाप भी है। तो बाईस इसमें से घटाएंगे तभी आपका एग्जैक्ट डाटा निकलेगा कि भाई आपका रोगियों की संख्या कुल कितनी है, ठीक है। समझ में आ रहा चीज़ें, यानी चालीस व्यक्ति कैसे हैं जिनको केवल और केवल शुगर है, ठीक है, और तीस ऐसे लोग हैं जिनको बीपी है, लेकिन सत्रह ऐसे सॉरी बाईस ऐसे लोग हैं जिनको दोनों बीमारियां हैं, दोनों बीमारी जिनको है, तो इसमें से दोनों में से आप जोड़ करके जब आप दोनों की बीमारी जैसे चालीस सत्तर कितना हो गया, सत्तर हो गए, सत्तर लोग, सत्तर में से बाईस आप घटा देंगे तो कितना निकलेगा आपका, जो है आठ, दस में से आठ गए, दस में से दो गए आठ, और यहाँ पर आपका बचेगा भैया, यहाँ पर बचेगा छः, छः में से दो गए कितना बचेगा आपका चार, अड़तालीस, ठीक है, अड़तालीस। और सत्तरह रोगी, सत्रह लोग ऐसे हैं जिनको ना तो उच्च रक्तचाप है और ना ही वो है, मतलब मधुमेह है, ठीक है। तो सत्रह उसको इसमें आप ऐड कर देंगे, ठीक है, तो कितना होगा आठ सात पंद्रह के पाँच हसीला एक, चार एक पाँच और एक छः, पैंसठ लोग, पैंसठ लोग कुल मिलाकर के वहाँ पर अस्पताल में बैठे हुए हैं और प्रतीक्षा कर रहे हैं, ठीक है, समझ में आ गया। अब इसको और आसान तरीके से आप समझें। आप देखो कोई अस्पताल में आप जाते हो तो कुछ उस अस्पताल में, ठीक है, चालीस आदमी यस हैं जकरे शुगर है, ठीक है, तीस मनई यही मेर हैं जकरे बीपी हाई है, ठीक है, और बाईस मनई यही मेरे जका शुगरो है और बीपी है, लेकिन सत्रह मनई यही मेर हैं जका कुछ नहीं है, मतलब ये दोनों बीमारी में से और बीमार हैं, दूसरी मेर बीमार हैं, लेकिन इनका कोनो बीमारी मतलब ये दोनों बीमारी नहीं है।
तो 40, अब देखा देखो कि भाई कितना बीमार खास करके मधुमेह और उनके हैं, तो 40 30 70 मने ये मेरे जगह उच्च मतलब कि शुगर और बीपी दोनों है, लेकिन ब-, मतलब कि सॉरी 22 मने यही मेरे जगह शुगर बीपी दोनों है, लेकिन 70 मने कुल मिला के मेरे हैं कि 40 आदमी खाली और खाली मधुमेह है, 30 मने खाली और खाली आपका का है बीपी है, तो 22 मने में दोनों है, तो एमन से घटाएंगे तभी आपको मिलेगा। तो आप घटा देंगे तो आपका निकलेगा कितना भाई, आपका निकला जो मैंने अभी अब आपको घटाया था कितना निकलेगा 8, और आपका निकलेगा यहाँ पर 4, 48। 48 लोग ऐसे हैं जिनको एक प्रकार से 48 रोगी कुल मिलाकर के उसमें आपके हैं मधुमेह और उच्च रक्तचाप वाले, लेकिन ठीक है 17 लोग और इसमें हैं जिनको दोनों बीमारियां नहीं हैं, तो 17 इसमें और ऐड करेंगे, यानी कुल मिलाकर के चूँकि पूछा गया कितने लोग वहाँ पर प्रतीक्षा कर रहे हैं अस्पताल में, तो 65 लोग हैं। ठीक है, आगे देखिए, तो ऐसे प्रश्न आपसे पूछेंगे, आपको ज़रूर इसमें थोड़ा सा कठिनाई हो रही होगी, लेकिन एक दो बार फिर से समझेंगे तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाए आ जाएंगी। इसीलिए मैंने यहाँ पर आपको इस तरीके से लिख करके समझाने का काम किया ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, आप देख करके भी समझें और जो मैं बता रहा हूँ उसको भी समझें। चौथा प्रश्न देखेंगे, एक समूह में उतनी ही मुर्गियां हैं जितनी भेड़ हैं, पुरुष बकरियों की से दो गुना है, बकरियां और बकरियां भेड़ों से दो गुना है। यदि पैरों की कुल गणना 44 है तो समूह में कितने चार पैर वाले जानवर हैं? प्रश्न बड़ा ज़बरदस्त आपसे पूछा गया है और ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है आपको समझना, क्योंकि ये प्रश्न आपकी परीक्षा में ज़रूर आएगा। देखिए अब यहाँ पर सबसे पहली चीज़ तो आपको यहाँ पर समझनी होगी, प्रश्न के हिसाब से समझें। एक समूह में उतनी ही मुर्गियां हैं जितनी भेड़ हैं, तो यानी आप सीधे सीधे मानोगे कि भेड़ और बकरियों, भेड़ और मुर्गी एक ही है, यानी तो मुर्गियों की संख्या आपने मान लिया कि माना मुर्गियों की संख्या कितनी है, जो हेन है उनकी संख्या कितनी भैया, हेनों की संख्या यक्स है। तो जब मुर्गियां एक्स हैं तो भेड़ कितनी होंगी, भेड़ भी आपकी एक्स होंगी, चूँकि दोनों बराबर हैं। अब प्रश्न में और आगे कह रहा है कि पुरुष बकरियों से दो गुना है, पुरुष किससे, बकरियों से दो गुना है और बकरियां भेड़ों से दो गुना है। अब भेड़ हमने कितना माना था, यक्स माना था, तो भेड़ किससे दो गुना है भैया, तो मान लेंगे आप भेड़ों की संख्या, भेड़ भेड़ों से दो गुना है बकरियां। अब भेड़ों से अगर दो गुना बकरियां हैं तो आप बकरी को अगर देखेंगे, बकरी, ठीक है, बकरी भेड़ों से दो गुना यानी कि एक्स मतलब है और इसमें दो से गुणा कर देंगे तब आपका भेड़ निकलेगा, तो टू एक्स हो जाएगा भेड़, क्योंकि दुगुना है भेड़ों से। कौन दो दुगुना है, भेड़ों से दोगुना है बकरियां, ठीक है। अब बकरियों से दोगुना कौन है, पुरुष है। अब पुरुषों की संख्या अगर आप देखेंगे तो चूंकि वह बकरियों से दुगुना है, बकरियां दो यक्स है तो दो दूनी चार एक्स हो जाएगा आदमी। तो ऐसे आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब देखें यहाँ पर हल कैसे करेंगे।
भेड़ों की संख्या कितनी बताई थी आपसे? कहा गया प्रश्न में कि उतनी ही मुर्गियां हैं जितनी भेड़ हैं। तो मान लेते हैं भेड़ यक्स हैं, तो भाई जितनी भेड़ हैं उतनी ही मुर्गियां हैं, तो मुर्गियों की संख्या भी आपका यक्स हो जाएगा। लेकिन आगे आपसे कह रहा कि पुरुष जो है बकरियों से दो गुना है, तो अभी तक हमको बकरियों का ही नहीं पता कि कितना है और ना ही पुरुषों का पता। आगे आपसे कह रहा कि और बकरियां जो हैं वो भेड़ों से दो गुना है, यानी बकरियां जो हैं किससे दोगुना है? भेड़ों से। अब भेड़ों की संख्या मैंने कितनी मानी थी? यक्स मानी थी, यानी यक्स में दो से अगर गुणा करेंगे तो दोगुना हो जाएगा, यानी बकरियों की संख्या कितनी हो जाएगी? टू यक्स हो जाएगी। समझ में आ रहा है? इसके अलावा आगे प्रश्न में आपसे इससे पहले वाली लाइन में कहा था कि पुरुष जो हैं वो बकरियों से भी दोगुना है। अब हमको बकरियों की संख्या पता चल गई कि भाई टू यक्स है, तो बकरियों से भी दो गुना कौन है? पुरुष हैं। तो पुरुषों की संख्या हमारे पास कैसे निकलेगी? जब इसमें दो से गुणा करेंगे, दो दूना चार, यानी चार एक्स जो है ये क्या है? पुरुषों की संख्या है। अब एक्स का मान हमको निकालना है। अब प्रश्न आपसे कह रहा है कि यदि पैरों की कुल गणना कितनी है? चौवालीस। पैरों की कुल गणना मतलब कि पैर जो हैं, जैसे मुर्गी कितने पैर होते हैं? मुर्गी के दो पैर होते हैं, ठीक है, बकरी के चार पैर होते हैं, पुरुष के दो पैर होते हैं और भेड़ों के चार पैर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इससे मतलब नहीं है, प्रश्न आपसे सीधा सीधा औसत आपको दिया गया है कि भाई कुल कितना पैर है, तो आप कुल मिला करके चौवालीस आपको दिया गया है। तो आप यहाँ पर देखें, कुल जब ऐसे आपको दिया जाएगा तो भेड़ आपने कितना माना था? यक्स माना था, ठीक है। भेड़ कितना माना था भैया आपने? यक्स माना था, क्लियर। अब भेड़ भेड़ों कितने पैर होते हैं? भेड़ कितने पैर होते हैं? चार पैर होते हैं, तो चार यक्स यहाँ पर, यानी कि एक्स गुणे चार यहाँ पर लिख दिया गया। चूंकि भेड़ों कितने पैर होते हैं? चार पैर होते हैं। मुर्गी यक्स है, यानी मुर्गी कितनी है? यक्स है। मुर्गी, एक मुर्गी कितने टांग होती हैं? दो टांगे होती हैं, तो टू यक्स हमने लिख दिया। बकरियों की संख्या टू यक्स है, टू यक्स लिख दिया, लेकिन एक बकरी के चार टांगे होती हैं, मैंने चार लिख दिया। चूंकि पैरों की संख्या चार दी गई, मतलब पैरों की संख्या दी गई ना यहाँ पर पूरा का पूरा टोटल, तो इसीलिए हमको यहाँ पर पैरों की संख्या निकालनी पड़ेगी। तो आप सभी को पता होगा पुरुषों की संख्या कितनी है? चार एक्स है। एक पुरुष के दो टांग होती है, तो चार एक्स गुणे दो, और इस सभी टांगों की संख्या कितनी बताई गई थी आपकी? चौवालीस बताई गई थी। तो आपके समझ में आ रहा होगा, बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। एक्स में चार से इसलिए गुणा किया गया क्योंकि चार टांग होती हैं आपकी भेड़ों की, दो टांगें होती मुर्गियों की, इसीलिए एक्स और जो है हमने लिखा यहाँ पर मतलब दो टांग, और चार टांग होता है आपका किसका भाई? चार टांग होती हैं बकरियों की और दो टांगें होती हैं आपके मनुष्यों की। तो मैंने यहाँ पर टांगों से गुणा कर दिया, और चूंकि टांग ही पूरा का पूरा ओवरऑल आपको दिया गया कि यदि पैरों की कुल गणना कितनी है, यहाँ पर देखें, यदि पैरों की कुल गणना यानी कुल मिलाकर के चौवालीस पैर हैं इन दोनों में से, मतलब इन सभी में से बकरी, पुरुष और भेड़ और मुर्गी, इन सभी को मिला लें, इन सभी की टांगों को मिला लें तो कुल मिलाकर के चौवालीस टांग हैं, चौवालीस गोड़ हैं, ठीक है, चौवालीस पैर हैं। तो आपसे पूछ रहा है कितने मतलब समूह में कितने चार पैर वाले जानवर हैं, यानी बकरियां कितनी हैं और भेड़ कितने हैं, क्योंकि इनके पास चार पैर वाले, मतलब इनके पास चार पैर होते हैं। तो अभी निकल आएगा बड़े आसान तरीके से, ठीक है। अब देखें अब यहाँ पर हो गया आपका चार एक्स, यहाँ पर टू एक्स हो जाएगा, यहाँ पर आपका आठ एक्स हो जाएगा और यहाँ पर भी आपका आठ एक्स हो जाएगा, ठीक है। चूँकि चार दूनी आठ, चार दूनी आठ और दो का एक्स में गुणा करेंगे टू एक्स, तो ये आपका निकला सीरीज, ठीक है। अब अब इन सभी को आप आपस में जोड़ लेंगे, चूँकि एक्स एक्स सभी में समान ही है, तो चार दो छः, आठ छः चौदह, चौदह और आठ कितना हो जाएगा, चौदह आठ बाईस हो जाएगा, यानी बाईस एक्स बराबर चौवालीस। अब चौवालीस से अगर आप देखेंगे भाग देंगे तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, एक्स बराबर होगा चौवालीस बटा बाईस, ठीक है। तो बाईस एकम बाईस, बाईस दूना चौवालीस, यानी एक्स का मान कितना निकला आपका, एक्स बराबर निकला आपका भैया दो, यानी कि एक्स का मान दो है। अब यहीं पर देखें, आपसे कई प्रश्न पूछता, आपसे पूछता कि भेड़ों की संख्या कितनी है, तो आप बताते कि दो भेड़ हैं, ठीक है। आपसे पूछता मुर्गियों की संख्या कितनी है, तो दो मुर्गियां हैं। आपसे पूछता बकरियों की संख्या कितनी है, तो दो गुणे दो, चूँकि दो एक्स का मान है और दो पहले से दिया गया, तो चार मुर्गियां, चार बकरी हो जाएंगी। पुरुषों की संख्या कितनी है, तो चार गुणे दो, यानी कि आठ मनुष्य हैं, चार बकरियां हैं, दो मुर्गियां हैं और दो भेड़ हैं। ये आपका निकल आया। लेकिन प्रश्न आपसे पूछा गया था कि कितने समूह में चार पैर वाले हैं। अब चार पैर किसके होती है, भेड़ों के चार पैर होती है, तो यहाँ पर यानी कि दो एक्स था तो एक्स का मान दो निकला, यानी कि दो भेड़ हैं और बकरियों की चार संख्या होती है, तो दो गुणे दो यानी कि चार, चार बकरी है, तो चार बकरी और दो भेड़ यानी चार दो छः, छः ऐसे पशु हैं जिनकी चार टांगे हैं। तो आपको यहाँ पर आपको मिलेगा चार पैर वाले जानवरों की संख्या कितनी हो जाएगी, क्योंकि यक्स यानी कि एक्स माना था हमने भेड़ों की संख्या, तो यक्स के स्थान पर हमने दो रख दिया। टू एक्स हमने माना था बकरियों की संख्या, क्योंकि प्रश्न में दिया गया था, तो दो गुणे दो यानी चार यहाँ पर हो जाएगा और प्लस तो चार और दो कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो छः ऐसे जो है पशु हैं जिनकी चार टांगे हैं, ठीक है। आपसे ऐसे पूछता कि कितने ऐसे लोग हैं जिनके दो दो टांगे हैं, तो मुर्गियों की संख्या कितनी है, एक्स है यानी दो, और पुरुषों की संख्या कितनी है, चार एक्स है, तो चार गुणे दो कर देंगे आप, ठीक है। तो चार दूनी आठ आपका ये हो गया, आठ और दो दस, दस लोग ऐसे हैं जिनकी कितनी टांगे भैया, दस लोग ऐसे हैं जिनकी दो टांगे हैं। तो देखिए दस लोगों के कितनी कितनी टांगे हैं, दो टांगे हैं, दस दूना बीस आपका बीस टांग इनकी हो गई, और छः छः चौके चौबीस, ठीक है, चौबीस टांग उनकी हो गई। तो चौबीस और बीस अगर आप जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, चौवालीस टांग, ये जो प्रश्न में आपको दिया था। तो ऐसे आपका ये प्रश्न आसानी से हल हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर इसका सी आप लगा देंगे कि सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, समझ में आ रहा होगा। तो ऐसे ही कई प्रकार के प्रश्न ऐसे बन सकते हैं इसी टाइप को लेकर के। तो एक एक टाइप का मैंने यहाँ पर प्रश्न रखा है जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो समझने में और आसानी आसान तरीके से आप समझ जाएं। अगला प्रश्न है, पांचवा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है, एक निश्चित धनराशि को दर्शन, स्वाति और निवृत्ति, तीन लोग हैं, दर्शन, स्वाति और निवृत्ति, उनके बीच में एक धनराशि कोई है उसको बांटा गया है।
ठीक है। और निवृत्ति को उनमें से कितना रुपया मिला है भैया, पाँच सौ उनतालीस रुपया निवृत्ति को मिला है। अब दर्शन, स्वाति और निवृत्ति के बीच जो बांटी गई धनराशि है वो कितने अनुपात में है, जो है स्वाति को अगर पाँच रुपया मिल रहा है तो मतलब दर्शन को, तो स्वाति को छः रुपया मिल रहा है, ठीक है, और निवृत्ति को सात रुपया मिल रहा है। अब आपसे पूछा गया निवृत्ति को कितना मिला है, पाँच सौ उनतालीस मिला है, तो आपसे पूछा गया कुल धनराशि कितनी होगी। सीधा सीधा समझो भैया, सात धनराशि किसको मिली है, ऐसे समझो मेरे हिसाब से, बहुत सरल तरीका। सात किसका, देखिए निवृत्ति, निवृत्ति को कितना मिला है, सात मिला है, ठीक है, और निवृत्ति को कितना यहाँ पर देखें पाँच सौ उनतालीस, तो सात बराबर आप ऐसे डायरेक्ट कर लें पाँच सौ उनतालीस, ठीक है, पाँच सौ उनतालीस। अब देखें सात से इसको काटे, सात एक नम सात, सात, सात दूनी चौदह, सात इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पाँच पैंतीस, सात छः बयालीस, सात सत्ता उनचास, सात सत्ता उनचास, यानी सात से काटेंगे उनचास और चार यहाँ पर हो जाएगा, फिर उनचास, सात सत्ता उनचास, यानी आपका निकल आया क्या, एक का मान कितना निकला, या एक्स का मान, एक का मान मान लीजिए सतहत्तर, ठीक है, सतहत्तर आपका निकला यहाँ पर, ठीक है। सा, सात में से अगर आपने एक का मान निकाले तो सतहत्तर आपका निकला है कि सतहत्तर जो है रुपया स्वाति को मतलब एक प्रकार से क्या मिला, एक रुपये का मान कितना है, एक रुपये का मान है सतहत्तर, ठीक है, यहाँ पर ये एक्स मान लें तो उसका मान कितना सतहत्तर निकला हमारा, क्योंकि सात एक्स यहाँ पर मानिए, ठीक है, तो सात एक्स बराबर कितना हो जाएगा पाँच सौ उनतालीस के, चूँकि पाँच सौ उनतालीस निवृत्ति को ऑलरेडी मिला है हमको पता है, और सात यहाँ पर निवृत्ति को दिया गया है, तो चूंकि जिसका दिया जाएगा, अभी स्वाति का दिया होता कोई मान तो हम स्वाति का निकाल लेते, तो यानी कि एक बराबर हमारा सतहत्तर निकला तो सात बराबर कितना हो जाएगा पाँच सौ उनतालीस। अब छः में अगर सतहत्तर का गुणा करेंगे तो स्वाति का हमको धनराशि निकल आएगी, तो सतहत्तर हमने गुणा किया स्वाति का मान निकालने के लिए, अगर पूछा जाता, हालांकि पूछा नहीं गया है, पूछा जाता सतहत्तर से गुणा कर देंगे छः को, छः सते कितना होता है, छः सते बयालीस के दो हासिल हैं चार, सात छः बयालीस के दो हासिल हैं चार, और सात छः बयालीस, बयालीस और चार कितना होता है, बयालीस चार भैया छियालीस, ठीक है, छियालीस, यानी चार सौ बासठ रुपया स्वाति पा रही है। इसके अलावा सतहत्तर में आप गुणा कर देंगे पाँच का, ठीक है, तो कितना निकलेगा। अब अगर आपसे पूछा जाता कि भाई दर्शन कितना रुपये पा रहा है, तो आप गुणा करेंगे सात पंचे सात पचे सात पच्चे पैंतीस, ठीक है, पैंतीस के पाँच हासिल आई तीन, और सात पच्चे पैंतीस और तीन अड़तीस, यानी तीन सौ पचासी रुपये मिल रहा है किसको, दर्शन को। अब यहाँ पर सीधे सीधे देखो, अगर सतहत्तर रुपया एक इसको मिल रहा है, सीधे सीधे आप मानकर चलो सतहत्तर एक रुपये का मान सतहत्तर के बराबर है, यहाँ पर एक अनुपात का बराबर सतहत्तर हो गया। तो अगर आप यहाँ पर देखें कुल मिलाकर के आपसे पूछा है कुल धनराशि, तो पाँच छः पाँच ग्यारह, चूँकि कुल धनराशि कितनी हो जाएगी छः पाँच ग्यारह, ग्यारह और सात कितना हो जाएगा अट्ठारह, अट्ठारह से आप गुणा कर दो सतहत्तर में आपका मान निकल आएगा डायरेक्ट, ठीक है। तो आप गुणा कर दें डायरेक्ट है आपका यहाँ पर अठहत्तर, पाँच सौ उनतालीस में अठहत्तर यहाँ पर डायरेक्ट कर दिया है। यहाँ पर कैसे लगाया गया है देखें, माना कुल धनराशि यक्स है। अब प्रश्न के अनुसार देखें, सात ये क्या है, सात चूंकि निवृत्ति का धनराशि पहले से पता है, अब हमको कुल निकालना है तो कुल हमको पाँच छः सात का अनुपात दिया, हमने कुल निकाल लिया, गुणे एक्स कर दिया, बराबर में पाँच सौ उनतालीस चूंकि पाँच सौ उनतालीस सात। अगर यहाँ पर निवृत्ति का दिया था तो निवृत्ति का मान ऊपर रखेंगे, अगर स्वाति का मान दिया होता तो स्वाति का हम छः ऊपर रखते, ठीक है, लेकिन अगर दर्शन का दिया होता तो हम पाँच ऊपर रखते, लेकिन निवृत्ति का ही मान यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर देखिए निवृत्ति और स्वाति और दर्शन का अनुपात ये है और निवृत्ति का अनुपात सात है, ठीक है, स्वाति का अनुपात छः है और दर्शन का अनुपात पाँच है। हमेशा यहाँ पर देखेंगे जो धनराशि अनुपात में जैसे दर्शन पहले हैं तो पहले यहाँ पर होंगे, स्वाति पहले तो पह-, बीच में, निवृत्ति बाद में तो बाद वाला। अब यहाँ पर निवृत्ति को पाँच सौ उनतालीस मिल रहे हैं ऑलरेडी, तो ये बड़ा सरल सवाल होता है ऐसा, ठीक है। अब यहाँ पर आप एक एक्स का मान निकाल लें, आप अट्ठारह गुणे अट्ठारह यहाँ पर बटे सात काट दो, आपका निकलेगा तेरह सौ छियासी रुपया। या आप अट्ठारह से अगर गुणा कर देंगे उसमें, ठीक है, इसमें अट्ठारह कितना क्या निकला, अट्ठारह सात छः तेरह और पाँच अट्ठारह, ये अट्ठारह रुपये मान लेते हैं तो मिलाकर के बटा, अब अट्ठारह बराबर आपको करना होगा जो आपका निकलेगा, यानी सतहत्तर में अगर आप गुणा करेंगे अट्ठारह का तो आपका निकल आएगा जो भी मान होगा, ठीक है। तो कितना निकला आपका मान, तेरह सौ छियासी निकला। अब कैसे निकला इसको अगर मैं आपको गुणा करके बता दूं, ऐसे सतहत्तर से अगर आप गुणा कर दें, इसमें अट्ठारह में गुणा कर दें, ठीक है, तो आठ सत्ते छप्पन के कितना हो जाता है छः और हासिल आई पाँच, आठ सत्ते छप्पन, छप्पन और पाँच कितना हो जाएगा, छप्पन और पाँच कितना हो जाएगा भैया इकसठ, ठीक है, और सात और सात छः सात एक आठ, ठीक है, सात एक आठ और सात छः तेरह, तेरह सौ छियासी, तेरह सौ छियासी निकला, बिल्कुल ठीक है, यही आपका मान हो जाएगा बी ऑप्शन। तो चाहो तो आप इनकी विधि से लगा सकते हो, ये जो हमने यहाँ पर दिखा रखा है स्क्रीन पर, लेकिन अगर आप इसको और सरल विधि से लगाना चाहते तो उसमें आप कई प्रकार के प्रश्नों को पूछेगा तो आप आसानी से बता पाएंगे। कोई धनराशि दी जाए अनुपात में, हमेशा अनुपात जो होता है उसमें अगर कोई, जैसे मान लेते हैं यहाँ पर अभी मैं ध्यान से अगर देखूँ इसमें देखें तो स्वा निवृत्ति जो है वो सात रुपये मान लेते उसको मिल रहा है, ठीक है, और मानने वाला है, स्वाति को छः रुपया मिल रहा है और दर्शन को पाँच रुपये मिल रहा है, ये मैंने माना, लेकिन निवृत्ति को वास्तव में कितना मिल रहा है, पाँच सौ उनतालीस रुपये मिल रहा है, ठीक है, कि कोई धनराशि उनमें से बांटा गया। तो निवृत्ति को हमने माना था सात मिल रहा है और मिल कितना रहा, सात सौ पाँच सौ उनतालीस, तो सात बराबर पाँच सौ उनतालीस के, ठीक है, तो इससे काटेंगे तो एक बराबर कितना निकलेगा, सतहत्तर के। तो अब सतहत्तर हमको मिल गया, यानी सतहत्तर में अगर हम छः का गुणा करेंगे तो हमको स्वाति का मान निकल आएगा, सतहत्तर का पाँच में गुणा करेंगे दर्शन का मान निकल आएगा, सतहत्तर में सात से गुणा करेंगे तो हमको किसका मान निकल आएगा, निवृत्ति का मान निकल आएगा। तो इस प्रकार से आप बहुत ही आसान तरीके से कोई भी प्रश्न अगर यहाँ से बनता तो आप उस सभी का उत्तर दे देते, ठीक है।
आगे देखिए, छठवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। छठा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, उदाहरण देखें छः नंबर, छठवां प्रश्न है आपका। अगला क्वेश्चन देखें, ए और बी मित्र हैं, ए और बी से मतलब ए बी से दो वर्ष बड़ा है, ए के पिता डी की आयु ए से दुगुनी है और बी की आयु अपनी बहन सी की आयु से दोगुनी है, डी और सी की आयु का अंतर 40 वर्ष है, तो ए की आयु आपको ज्ञात करनी है। ये प्रश्न पूछा गया है, बड़ा घुमावदार प्रश्न लिखा है, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है, इसको बहुत ही आसान तरीके से आप जान पाएंगे। चलें मैं आपको समझाने का काम करता हूँ। सबसे पहली बात आपसे यहाँ पर क्वेश्चंस में कहा गया है कि ए की जो आयु है, ए और बी क्या है, मित्र हैं, ए बी से दो वर्ष बड़ा है, यानी कि अगर ए की बात करें तो ए किससे बड़ा है, ए बड़ा है बी से दो वर्ष, यानी पहले हम मानेंगे कि बी की आयु कितनी है, बी की आयु कितनी है, या आप ऐसे मान लीजिए कि ए माना ए की आयु कितनी है, यक्स है, तो ए एक्स है, तो चूंकि ए जो है वो दो साल बड़ा है किससे, बी से, तो यानी कि बी की आयु कितनी निकलेगी, एक्स माइनस दो, यानी दो वर्ष घटा देंगे बी की आयु का, बिल्कुल ठीक है, तो एक्स माइनस दो उसका निकल गया, ठीक है। आगे आपसे क्वेश्चन में कह रहा है कि जो ए के पिता हैं, प्रश्न क्या कह रहा है, प्रश्न आपसे कह रहा है ए के पिता डी की आयु ए से दो गुनी है, ए से दो गुनी किसकी आयु है, ए के पिता डी की, ए के पिता डी की आयु ए से दो गुनी है। अब ए की आयु जो है यक्स है, तो ए के पिता डी की आयु कितनी होगी, चूंकि ए से दोगुनी है तो ए की आयु अगर यक्स है तो उनके बप्पा की आयु डी जो है उनके पिताजी हैं उनकी आयु टू एक्स होगी, चूंकि दुगुनी है, प्रश्न में कहा गया कि दुगुनी है। यहाँ पर फिर से समझें, देखें ए के पिता कौन है, डी है, और डी की आयु क्या है, डी की आयु जो है ए की आयु से दो गुनी है, यानी ए की आयु हमने माना था यक्स, तो इनके बप्पा की आयु यानी डी की आयु कितनी होगी, टू यक्स होगी। समझ में आ गई चीजें। आगे कह रहा है कि बी की आयु जो है अपनी बहन यानी बी की एक बहन है उसका नाम है सी, सी की आयु से दो गुनी है। अब बी की आयु जो है, बी की आयु आपसे कह रहा है बी की आयु अपनी बहन सी की आयु से दोगुनी है, ठीक है, यानी कि आपसे यहाँ पर कह रहा है कि यहाँ पर देखिए सी की आयु, सी की आयु कितनी है, दुगुनी है। अब अगर डी की आयु दुगुनी है, यहाँ पर देखें एक मिनट के लिए, आपसे कह रहा है कि बी की जो आयु है, बी की आयु कितनी है, एक्स माइनस टू जो है ये बी की आयु है। अब आपसे कह रहा है उसकी एक बहन है सी, अब सी की जो आयु है वो दो गुनी है, सी की आयु से दोगुनी है किसकी, बी की आयु, यानी बी की आयु दुगुनी है, यानी अगर ये दुगुनी है तो इसका आधा बांट देंगे तो बटे दो कर देंगे, यानी दुगुना। अब ये आपकी हो गई सी की आयु, सी की आयु इसलिए हो गई क्योंकि बी की आयु एक्स माइनस दो है, ठीक है। तो अब सी की आयु कितनी होगी, चूंकि दो गुना है बी ऑलरेडी, तो जब दो गुना है तो आप उसमें दो से भाग दे देंगे। अगर दोगुना करने के लिए बोलता तो दो से गुणा कर देते, लेकिन उससे दो गुना एक प्रकार से बी स्वयं दो गुना है तो दो से हम भाग दे देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर वही चीज़ यहाँ पर आपने लिख दिया कि x माइनस दो बटे दो, ये c की आयु आपकी निकल आई। अब देखें प्रश्न में आपसे कह रहा है, प्रश्न में आपसे कह रहा, पूछ रहा है कि d और c की आयु का अंतर, d और c की आयु का अंतर। देखिए अब d की आयु हमने निकाली थी कितना है, d की आयु जो है दो एक्स है। तो प्रश्न आपसे कह रहा है, प्रश्न में प्रश्न में क्या कह रहा है कि जो d है और c है उसकी आयु का अंतर 40 है। अंतर माने होता है माइनस, तो d की आयु कितनी है, टू एक्स है, टू एक्स आपका हो जाएगा माइनस, यानी अंतर आपसे कह रहा है कितना, c की आयु कितनी है, c की आयु है x माइनस दो बटे दो, ये c की आयु है, ठीक है। इसका अंतर कितना है, चालीस है, यानी अंतर आपका चालीस दिया गया, ठीक है। तो इन दोनों को यही आपको हल कर लेना, समीकरण x का मान निकाल लो, सबकी आयु पता चल जाएगी। देखिए तो two minus two x minus x minus two बटे दो बराबर चालीस। तो आप ऐसे करेंगे, इसको हल कैसे करेंगे, दो का गुणा इसमें होगा, ठीक है, तो दो गुणे टू एक्स माइनस फोर एक्स हो जाएगा, फिर आपका x वैसे रह जाएगा ऊपर, ये ऊपर चला जाएगा, और फिर प्लस टू आपका हो जाएगा, चूँकि माइनस का जब ये गुणा इसमें खुलेगा, माइनस और माइनस का गुणा हो जाएगा आपका प्लस, इसीलिए यहाँ पर प्लस हो गया। जैसे इसको मैं हल कर दूँ ऐसे, आप देखें टू एक्स माइनस का एक्स माइनस टू बटे दो बराबर चालीस, इसको हल कैसे करेंगे, यहाँ पर देखें दो का गुणा इसमें होगा तो दो दुन्ना चार एक्स हो जाएगा, चार एक्स और माइनस का गुणा इसमें होगा तो माइनस हो जाएगा, माइनस और माइनस का गुणा होगा प्लस हो जाएगा फोर, ठीक है, समझ रहे हैं ना। तो ये फोर हो जाए, मतलब कि दो ही रहेगा लेकिन प्लस का हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें गुणा नहीं होगा, केवल दो का गुणा इसमें होगा, और फिर बटे में आपका आ जाएगा दो बराबर चालीस आपका हो जाएगा। अब इसको यहाँ पर ये इधर ही रखिए, ये इधर गुणे में है, बराबर के उधर जाएगा तो ये भाग, मतलब कि इधर भाग में है, उधर जाएगा चालीस से तो चालीस से गुणा हो जाएगा तो अस्सी हो जाएगा उधर जा करके, ठीक है। तो यहीं पर डायरेक्ट इसको लिख दिया गया है फोर एक्स यानी दो दूना चार, चार एक्स, फिर माइनस का माइनस ये उतार दिया गया minus x plus two, plus इसलिए होगा क्योंकि जब माइनस का गुणा इसमें एक्स में करेंगे तो उसमें माइनस एक्स हो जाएगा, लेकिन माइनस माइनस का गुणा आपका होता है प्लस, ठीक है। ये आपने गणित में पढ़ा होगा, छो, छोटे से अगर आप दस कक्षा दस वगैरह में पढ़े होंगे तो आपको पता होगा इतना। तो यहाँ पर आपका अस्सी हो गया बराबर में। अब इसको और हल करें तो कि चार एक्स वहाँ से अगर एक एक्स चला जाएगा तो आपका बचेगा तीन एक्स, और इधर का जो दो है आपका उधर जा कर के अस्सी में से घट जाएगा, तो अस्सी में से अगर घटेगा दो तो कितना हो जाएगा, माइनस का दो अगर अस्सी में करेंगे तो अठहत्तर हो जाएगा। तो तीन एक्स एक्स बराबर अठहत्तर, तो एक्स का मान निकालेंगे अठहत्तर, ठीक है, बटे तीन, तीन एकम तीन, नहीं तीन दूनी छः और तीन छः अठारह, यानी कि एक्स का मान निकला छब्बीस, ठीक है। तो छब्बीस आपका निकला एक्स का मान, एक्स का मान क्या निकला भैया, छब्बीस निकला।
अब आपसे पूछा क्या गया था कि ए की आयु ज्ञात करें, और यहाँ पर ए की आयु कितनी मानी थी हमने, एक्स मानी थी, तो आपका ए का मान 26 डायरेक्ट आपका निकल गया। लेकिन अगर यहीं पर आपसे पूछा गया होता इसी प्रश्न में कि बी की आयु बताएं, तो बी की आयु कितनी थी, एक्स माइनस टू थी, तो एक्स कितना निकला, 26 निकला, 26 में से दो घटा देंगे कितना बचेगा, 24, यानी बी जो है आपका 24 साल का है, ठीक है। चूँकि दो साल ए से, मतलब ए दो साल बड़ा था तो उसका 24 निकलेगा। अब अगर यहीं पर आपसे पूछा जाता कि क्या पूछा था भैया, डी की कितनी आयु है ए के पिता की, तो चूंकि 26 साल का ए डायरेक्ट है तो उसका बप्पा जो है उससे दोगुना था, तो टू एक्स हमने माना था, तो 26 में दो का गुणा कर देंगे, तो 26 में दो गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, बावन हो जाएगा ना, बावन, तो बावन साल का डी है। आपसे पूछता सी की आयु कितनी है, तो सी की आयु चूंकि ये हमने मानी थी इतना, चूंकि वो बी से आधा था, तो देखिए 26 माइनस दो बटे दो, तो 26 में से दो गए 24, 24 बटे दो, दो को 24 से मतलब भाग देंगे दो का 24 में, तो आपका 12 निकलेगा, यानी 12 साल का आपका सी पड़ेगा। तो इसी तरीके से आपका एक ही प्रश्न में लगभग 4 से 5 प्रश्न आपके तैयार होंगे और ऐसे एग्जाम में आपसे पूछेगा, तो आप बहुत ही आसान तरीके से अगर प्रश्नों को समझ लेंगे तो आप कर पाओगे। तो ऐसे ही आपको बस प्रश्न को पढ़ना है अच्छे तरीके से, जब आप प्रश्न को अच्छे तरीके से पढ़ेंगे तो आप आसानी से हल कर पाएंगे, कोई दिक्कत इसमें नहीं होगी। एक बार फिर से समझो, ए और बी मित्र थे, ए जो था बी से कितना बड़ा था, दो साल बड़ा था, तो मैंने ए को माना कि भाई माना ए जो है एक्स साल का है, तो बी कितने साल का होगा, एक्स माइनस टू साल का होगा, चूंकि दो साल वो छोटा है बी से, मतलब बी दो साल छोटा है ए से। ए के पिता हैं एक डी, डी की आयु ए से दो गुनी है, ए की आयु एक्स मानी थी, तो इनके बाप की आयु डी की आयु टू एक्स हो जाएगी। अब बी की आयु जो है उसकी बहन है सी, उससे दो गुनी है, यानी सी की आयु जो है एक्स माइनस टू चूँकि इसका था तो दो बटे दो कर देंगे, चूँकि आपसे उससे दोगुना बी स्वयं है अपनी बहन से, तो इस तरीके से अब आप उसको हल कर लेंगे। चूँकि उनके आयु का अंतर आपको दिया गया है डी और सी के, तो डी को हमने इतना माना था, ठीक है, टू एक्स, और सी को हमने माना था एक्स माइनस टू बटे टू, ठीक है, तो उसको हमने हल कर लिया, चालीस आपका दिया गया था, आपका आंसर आ गया छब्बीस वर्ष, ठीक है। सातवां क्वेश्चन आप देखेंगे, बढ़िया प्रश्न है। रमेश पिछले महीने तक अस्सी रुपये प्रति लीटर की दर से पेट्रोल खरीद रहा था, अब वह उसे पचासी रुपये प्रति लीटर की दर से खरीदता है। पहले जो है अस्सी रुपये का एक लीटर पेट्रोल खरीदता था रमेश, अब उसी को पचासी रुपये लीटर एक लीटर खरीद रहा है। पिछले महीने की तुलना में पेट्रोल की दर में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? अब प्रतिशत की वृद्धि को निकालने के लिए सीधा सीधा क्या होता है, चूंकि पिछले महीने आपने देखा पेट्रोल की कीमत अस्सी रुपये थी प्रति लीटर, वर्तमान में कितनी है, पचासी रुपये है, यानी कि आप सीधे सीधे करेंगे तो पाँच आपका निकलेगा क्या, पाँच रुपये बढ़ रहा है, पाँच रुपये किस पे बढ़ रहा है, अस्सी में पाँच रुपये बढ़ रहा है तो अस्सी बटे में हो जाएगा गुणे सौ। हमेशा ऐसे निकालने के लिए आपको परसेंटेज निकालने का बड़ा अच्छा तरीका, जीरो जीरो कट जाएगा, ठीक है। अब इसको काटेंगे दस से, इसमें काटेंगे कितना निकल आएगा आपका, तो चार दूनी आठ, ठीक है, चार दूनी आठ और मतलब दो चौको दो चौको आठ, दो पंचे दस, पचाहम पच्चीस, पच्चीस बटा चार आपका निकला। पच्चीस में चार से भाग करोगे तो चार छक चौबीस, और फिर एक प्रकार से आपका एक बचेगा जीरो हो जाएगा, चार दूना आठ आपका, तो इसी प्रकार से छः पॉइंट टू फिर आपका दो बचेगा, तो इसी प्रकार छः पॉइंट टू टू आपका दर आ जाएगा। यानी कि पेट्रोल के दर में छः परसेंट की छः दशमलव दो दो परसेंट की वृद्धि होती है, यानी छः दशमलव दो पाँच, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर आप एक और निकालेंगे, जैसे आप पच्चीस में अगर चार का भाग ही देंगे तो चार छः चौबीस हो जाएगा, छः निकलेगा, पॉइंट लगाएंगे, दस हुआ यहाँ पर, चार दूना आठ कर देंगे, ठीक है, फिर दो बचा आपका, ठीक है, दो बचा, फिर जीरो बढ़ाएंगे बीस हो गया, चार पंचे बीस, तो छः दशमलव पच्चीस, ठीक है, छः दशमलव टू फाइव। तो ये आपका पेट्रोल की कीमत बढ़ोतरी। ऐसे मान लेते हैं आपसे यहाँ पर पचासी ना लिख करके मान लेते हैं कि कोई वस्तु है, मान लेते हैं पहले पार्ले जी बिस्किट आपका दस रुपये में मिलता था, अब उसका दाम पंद्रह रुपये हो गया है, तो कितने परसेंट वृद्धि हुई कैसे निकालेंगे? क्योंकि दस रुपये में पहले मिलता था, अब पंद्रह मिल रहा है, यानी कितने रुपए की बढ़ोतरी हुई, पाँच रुपये की। अब इसको परसेंटेज में निकालने के लिए पाँच ऊपर रख करके और दस रुपये पे चूंकि वृद्धि हुई तो पाँच बटे दस गुणे सौ, हमेशा ऐसे सौ से गुणा कर देंगे। जैसे पाँच रुपये की बढ़ोतरी हुई, किस पर बढ़ोतरी हुई, दस रुपये पर बढ़ोतरी हुई, यानी दस रुपया पहले था, दस रुपये में बढ़ा कितना, पाँच रुपया, तो पाँच ऊपर होगा जो बढ़ेगा, और नीचे क्या होगा जिस पर बढ़ा तो दस नीचे होगा, जीरो जीरो काट दो, द पाँच, यानी पचास परसेंट की क्या होती है, वृद्धि होती है हर साल, ठीक है। तो ऐसे निकलेगा। बहुत सारे प्रश्न ऐसे आपसे पूछेंगे, आसानी से आप हल कर दीजिएगा उसको। आगे देखेंगे आठवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण था और शायद ये आपको बहुत दिक्कत कर रहा होगा। ये सब प्रश्न आप जो मैंने अभी अभी आपको हल करवाया, ये प्रश्न आप अगर इससे पहले पढ़े होंगे तो आपको आ रहा होगा, अगर नहीं पढ़े होंगे तो बहुत ही सहज होता है, लेकिन आप नहीं जान पाते तो कठिन लगता है। तो इसको छोड़ करके नहीं आना है, बहुत ही आसान तरीके से आप कर पाओगे। उदाहरण है ए बी से आयु में तीन गुना बड़ा है। मुझे समझाने में आपको समय लग रहा है, नहीं तो वैसे देख करके ही उत्तर लग जाता है। ये सब मतलब कि मुश्किल से दो बीस से तीस सेकंड या लगभग अगर ज़्यादा से ज़्यादा देंगे तो एक मिनट बी ए में, बाकी अगर एस एस सी वस वगैरह में देखेंगे तो बीस सेकंड तीस सेकंड इससे ऊपर नहीं लगता है इस प्रश्न को हल करने में। ए बी से आयु में कितना गुना बड़ा भैया? ए जो है बी से आयु में तीन गुना बड़ा है। चार वर्ष पहले सी की आयु ए की आयु की दो गुनी थी। चार वर्ष में ए जो होगा इकतीस वर्ष का हो जाएगा। तो अगर चार साल बाद जो होगा ए इकतीस साल का हो जाएगा तो बी और सी की आयु का अनुपात क्या है? अब प्रश्न के हिसाब से ही ऐसे समझें आप, कैसे समझे भैया? आप देखें, बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको समझाने का काम कर रहा हूं। जैसे देखें, ए आज के चार साल पहले इकतीस, मतलब एक चार साल बाद आज के चार इकतीस साल का हो जाएगा, यानी अब ही वर्तमान में ए कितने साल का है, क्योंकि ए चार साल बाद जो होगा इकतीस का हो जाएगा, यानी अब वर्तमान में अगर देखें तो चार साल उसको घटा दो तो यानी कि अब इस समय सत्ताईस साल का ए है, क्योंकि चार साल बाद वो कितना का हो जाएगा, चार साल बाद वो कितने साल का हो जाएगा भैया, इकतीस साल का हो जाएगा, यानी अब वो सत्ताईस साल का है। तो ये पहला निकला। दूसरा ही आपसे प्रश्न में कह रहा है कि जो बी है आपका वो ए से आयु में तीन गुना बड़ा है। अब चूंकि ए की आयु अगर सत्ताईस है तो अगर तीन गुना बड़ा होगा बी, मतलब ए तीन गुना बड़ा है किससे, बी से तीन गुना बड़ा है ए, यानी कि सत्ताईस ये है तो तीन गुना अगर बड़ा है तो तीन तिरिक्का न, तीन नौ सत्ताईस, यानी नौ साल का बी होगा आपका। कैसे होगा, क्योंकि तीन गुना नौ तिरिक सत्ताईस, तीन गुना बड़ा है तो बी की आयु कितने निकलेगी, सत्ताईस भागे तीन, यानी नौ साल का बी होगा। ठीक है, आगे प्रश्न में आपसे कह रहा है कि सी की आयु, आपसे क्या कह रहा है, तीन गुना बड़ा है, चार वर्ष पहले सी की आयु ए की आयु की दोगुनी थी, तो चार साल पहले अगर देखेंगे तो ए की आयु कितनी थी, सत्ताईस में, और चार साल पहले अगर देखें तो सत्ताईस साल का चूंकि वर्तमान में है, चार साल पहले कितने साल का होगा, बाईस साल का होगा ये, चूँकि चार साल बाद इकतीस साल का हुआ था तो हमने सत्ताईस साल निकाला, और चार साल चार साल बाद इकतीस साल का होगा, लेकिन चार साल पहले अगर पूछेगा तो चार साल के पहले बाईस साल का ये होगा, सॉरी तेईस साल का होगा। और जब ए तेईस साल का है तो सी की आयु जो है ए की आयु की दोगुनी थी, यानी अगर ए आपका तेईस साल का था तो आपका सी जो था जो कि दोगुना था उससे, यानी वो छियालीस साल का था। ठीक है, समझ में आ गई। तो आपका जो सी था वो छियालीस साल का था। अब वर्तमान में अगर सी का आयु निकालेंगे तो चूंकि छियालीस साल का चार साल आज के पहले था सी, तो आज कितने साल का है सी, तो चार साल पहले अगर छियालीस साल का था तो अब वो चार साल अगर ऐड करेंगे तो पचास साल का सी हो जाएगा। और प्रश्न आपसे पूछा गया है कि बी और सी की वर्तमान आयु में कितना डिफरेंस है, तो बी की आयु कितनी थी वर्तमान में, बी की आयु वर्तमान में तेईस साल है, सॉरी बी की आयु वर्तमान में कितनी है भैया, नौ साल है, और सी की आयु वर्तमान में कितनी, पचास साल है। तो चूंकि वर्तमान में बी और सी की आयु जो है, तो एक बी की आयु नौ साल है और सी की आयु पचास साल है। अब आपसे पूछा गया है अंतर, क्या पूछा गया भैया आपसे, बी और सी की आयु का अंतर, मतलब की आयु, अच्छा बी और सी की आयु कितनी है, तो बी की आयु आपकी कितनी हो जाएगी, बी की आयु तो वैसे वर्तमान में नौ साल पहले निकल गया था, लेकिन सी की आयु आपकी कितनी है, पचास साल, ये वर्तमान की पूछी गई थी तो वर्तमान की हमको निकालनी है। तो ऐसे आप आसानी से निकाल पाएंगे अगर आप प्रश्नों को अच्छे तरीके से पढ़ेंगे तो। ठीक है, तो ये आपका समझ में आ गया होगा आपको, निश्चित तौर पर आपके समझ में सारी बातें आ गई होंगी। ठीक है, तो ये वीडियो आप देख लीजिएगा और इसके बाद में ये वीडियो भी देख लीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है। चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखिए। Good night, I love you, बहुत बहुत धन्यवाद।